This one in a 100 meter race, A runs at a speed of 5 by 3 meter per second. If A gives a start of 4 meter to B, what does it mean? अच्छा सवाल है। ओके, इफ ए, अब यहाँ पर देखो एक 100 मीटर की रेस है, ध्यान से देखना, ये एक ट्रैक है जो कि 100 मीटर का ट्रैक है, complete, it's a complete track of 100 metre, ठीक है। अब आपको क्या दिया है, आपसे कह रहा है यहाँ पर दैट ए रन्स, अच्छा A gives, A gives a start of 4 metre to B, तो ए ने क्या दिया, ए ने बी को, ए यहाँ पर खड़ा है तो बी उससे कितना आगे खड़ा है, 4 मीटर आगे खड़ा है, this is nothing but 4 metre. तो क्योंकि ए अच्छा भागता है तो ए ने बी से कहा ठीक है यार तुम मुझसे 4 मीटर आगे खड़े हो जाओ, ठीक है, तब हम लोग रेस स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसका मतलब होता है A gives a start of 4 metre to B, ठीक है, ए ने 4 मीटर का स्टार्ट दिया है बी को, ठीक है, 4 मीटर आगे खड़ा करवाया है, ओके, हाँ वेरी गुड। चलो तो ए की स्पीड कितनी है, A runs at a speed of, A की स्पीड कितनी दे रखी है, five by three metre per second दे रखी है, ठीक है, okay, so and still beats him by 12 seconds. तो क्या हो रहा है फाइनली, फाइनली लास्ट में क्या हो रहा है यहाँ पर, फाइनली ए क्या कर रहा है, बी को तब भी हरा दे रहा है, तो ए तो पहले पहुँच जा रहा है और बी कहीं पीछे ही रह जा रहा है, ठीक है, ओके, जब फिनिशिंग पॉइंट में पहुँच रहा है, और जो गैप है दोनों का, वो दोनों का जो गैप है वो 12 सेकंड्स का गैप है। This is nothing but the gap of 12 seconds, क्योंकि ए, क्योंकि बी फिर 12 सेकंड ज़्यादा ले रहा है ना ए से, ठीक है, उसको 4 मीटर आगे भी खड़ा करा तब भी वो 12 सेकंड ज़्यादा ले रहा है एट द एंड। तो आपसे क्या पूछा हुआ है, आपसे पूछा है what is the speed of B. तो स्पीड ऑफ बी निकालने के लिए आपको बी के केस की डिस्टेंस चाहिए और टाइम चाहिए, ठीक है। तो अगर, अगर आप इतनी डिस्टेंस कैलकुलेट कर दो ना, मैं एरो जो निकाल रहा हूँ, क्योंकि इतनी डिस्टेंस ट्रैवल करने में बी 12 सेकंड्स ले रहा है ना, अगर आपको वो डिस्टेंस निकाल लोगे तो you will get the speed of B, okay, in metre per second, okay. तो कैसे, how you will calculate, how you will calculate that. तो बी, बी ने कितना ट्रैवल, बी कितना ट्रैवल करेगा, बी 96 मीटर्स, बच्चे कह रहे हैं 96 मीटर्स ट्रैवल करेगा, ठीक है। कैसे निकालोगे, how you will calculate, okay चलो इसको देख लो एक बार अच्छे से। अच्छा ए का, ए का क्या दिया है आपको, ए, ए की स्पीड दी है आपको five by three metre per second, ठीक है, ओके। और, अ, ए ने जो पूरी डिस्टेंस है, ओके, पूरी डिस्टेंस ट्रैवल करी है, ठीक है, पूरी डिस्टेंस कितनी है, ठीक है, टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस कितनी है? 100 मीटर है। ओके, तो ए का टाइम निकाल लेता हूँ मैं पहले, ए का, ए को कितना टाइम लगे, लगा होगा, ठीक है। ए का टाइम कितना जाएगा, अब आपको पता है speed is equal to distance upon time, so time is equal to distance upon speed, so distance is 100 upon by 3, तो 5 इंटू 3 ऊपर चल जाएगा, तो इतने सेकंड्स आ जाएंगे। ये किसके सेकंड्स हैं? ए के सेकंड्स हैं, तो 5 20, ओके, तो कितना आ गया? 60 सेकंड्स। तो 60 सेकंड्स टाइम आ गया ए ने, ए का टाइम, ठीक है। ए कितना ले रहा है? 60 सेकंड्स ले रहा है, ओके। और बी, और बी 12 सेकंड्स और ले रहा है, तो अगर मैं टाइम ऑफ बी निकालूं, ठीक है, time of B, time of B कितना आ जाएगा? 60 प्लस 12 सेकंड्स और ले रहा है, क्योंकि 12 सेकंड्स बाद पहुंचा ना, तो कितना आ जाएगा? 72 सेकंड्स। और 72 सेकंड्स का मतलब क्या है? और बी ने कितनी डिस्टेंस ट्रैवल करी है? बी की टोटल डिस्टेंस कितनी है? बी की जो टोटल डिस्टेंस है that is 4 metre less than 100 metre, so it is nothing but 96 metres. Okay, बस, तो यहाँ तो बहुत सिंपल हो गया। तो आपको टाइम ऑफ बी आ गया, और डिस्टेंस कितनी है बी की? डिस्टेंस बी की कितनी? 96 मीटर्स है भाई। तो स्पीड ऑफ बी कितना जाएगा? Distance upon time, speed is equal to distance, 96 by 72 metre by second, metre पर सेकंड, ठीक है। और अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे 12 से ना, 12 से कैंसिल करोगे, this will be 12, uh, 12 8 times, 12 eight ज़ा, and this will be 12 6 times 6, so 2 fours are 2 threes are, so this will be nothing but 4 by 3 meter per second, ठीक है। 4 by second, C is the right answer, 4 by 3 meter per second. Sir why have you multiplied a distance with 3? अरे a distance with 3, a की जो डिस्टेंस है ना उसको मैंने 3 से नहीं करा। अरे यार आपको डिवीजन भी नहीं आता, मैं आपको चलो यहाँ पर बता रहा हूँ, ठीक है, इसको अच्छे से देख लेना, ये बॉक्स में मैं क्या बता रहा हूँ। अरे आपको टाइम निकालना है ना, टाइम कितना होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस कितनी थी? 100 थी, अपॉन स्पीड कितनी थी? स्पीड थी 5 बाई 3, तो 5 बाई 3, तो ये जो 3 है ना ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। सिंपल डिवीजन है, इस तरीके से मैं आपको बताता हूँ। 100 डिवाइडेड बाई 5 बाई 3, और अगला स्टेप होगा 100 इंटू 3 बाई 5, तो कैंसिल हो गए 520 टाइम्स, तब आएगा 60 सेकेंड्स। आया समझ में? सो 4 बाई 3 इज द राइट आंसर।